What's up guys, this is Daily Dose. आज हम बात करने वाले हैं locanto scam के बारे में। दोस्तों, मैंने एक पहले इसकी वीडियो बनाई थी कि अगर locanto पे किसी ने आपका नंबर डाल दिया है तो आप क्या करें और उस ऐड को कैसे रिमूव कराएं। तो मैंने इसकी एक पहले वीडियो बनाई थी, उससे रिलेटेड आप लोगों ने काफ़ी सवाल किए, काफ़ी मुझे बताया कि मेरे साथ ये हो रहा है। तो आज उससे थोड़ा सा और इस डिटेल में हम बात करने वाले हैं। दोस्तों, अगर किसी ने आपका नंबर ऐड कर दिया है और आपको पता चला कि आपका नंबर किसी locanto की ऐड के ऊपर है, तो आपने क्या करना है। सबसे पहले तो आपने बिल्कुल नहीं डरना है, क्योंकि जहाँ तक मुझे मैसेजेस मिले हैं instagram पे भी, मैं आपको दिखाता हूँ बाद में, उसमें क्या दिखाया गया कि सर मुझे थ्रेटन कर रहा है कि ये आपकी ऐड हमने बना दी है, अगर इससे आपको घर वालों को पता चलेगा, दोस्तों को, सबको पता चलेगा कि आप ये ऐसा कुछ काम करते हो, ये है वो है, मतलब आपको डराने की कोशिश करते हैं और कहते हैं कि आप हमें पैसे पे कर दो और हम इस ऐड में से आपका नंबर डिलीट कर देंगे। तो सबसे पहले आपने इसमें घबराने की बात नहीं, क्योंकि आपने वो ऐड नहीं डाली है। अगर कुछ भी होता है तो वो अगले पर्सन पे होगा, क्योंकि उसने अपना लैपटॉप फ़ोन यूज़ किया है ऐड डालने के लिए, उसने अपना locanto का अकाउंट यूज़ किया है, ठीक है, तो और उसी का वहाँ पे आईपी एड्रेस यूज़ हो रहा है। तो इससे आपने घबराने की ज़रूरत नहीं। हाँ, वहाँ पे आपका नंबर ज़रूर है। अब उसका मैं तरीका बताऊंगा कि कैसे आपने उस नंबर को ब्लॉक कराना है। तो पैनिक नहीं होना है, आपकी यहाँ पे कोई गलती नहीं है, जो कुछ भी है वो अगले पर्सन की है, वो ही फंसेगा अगर कुछ होगा तो, ठीक है। तो अपने पे डरना बिल्कुल भी नहीं है। दूसरा, अगर आपसे पैसे मांगे तो अपने पैसे पे नहीं करने हैं, ठीक है। तो अपने पैसे पे नहीं करने हैं, डरना नहीं है, और सिंपली आपने क्या करना है कि कांटेक्ट करना है locanto को और बताना है कि सर मेरे ऐसे ऐसे आ, मैं आपको एक वो दिखाऊंगा कि आपने क्या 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 लिखना है। आपने सिंपली बोलना है कि सर मेरी ऐड पे मेरा नंबर डाला हुआ है और मुझे यहाँ पे बार बार कॉल आ रहे हैं, अनवांटेड कॉल आ रहे हैं, तो प्लीज़ इसका सॉल्यूशन करो। तो वो आपका नंबर क्या है कि आपका नंबर ब्लॉक कर देंगे और आ, फिर वो नंबर कभी भी locanto में नहीं आएगा, ठीक है। तो अभी मैंने एक पहले वीडियो बनाई थी, मैं वो आपको दिखाता हूँ। तो ये मैंने एक वीडियो बनाई थी, ठीक है। तो इससे रिलेटेड ही मुझे यहाँ पे वो आते थे मैसेज आते थे instagram पे, तो वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों अभी हम देखते हैं, जैसे कि मेरे instagram पे जो मैसेज आए हुए थे वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये instagram पे काफ़ी मैसेज आते रहते हैं, बट ये कल एक भाई का मैसेज आया था मेरे पास, मैं इसकी कुछ डिटेल हाइड करूँगा। इसमें इसने मुझे बोला था कि किसी ने मेरा नंबर पब्लिक कर दिया है और वो मुझे ब्लैकमेल कर रहा है। ये ब्लैकमेल जैसे मैंने आपको बताया था कि ये क्या है कि आपका नंबर डाल देते हैं, फिर आपको बोलते हैं कि आपका नंबर डिलीट करवाना तो इतने पैसे दे दो। तो ऐसे क्या है कि ये स्कैम हो रहा है, तो आपने घबराना नहीं, वो मैंने पहले ही बता दिया था। अब क्या है कि जैसे इसकी ऐड डाल दी इन्होंने, इस पर्सन ने, ये कोई है सुमन रानी, ये इसका ये यूज़र नेम है। इसने देखो कितना गंदा लिखा हुआ है और आज ही व्हाट्सअप करें ये फलाना धमकाना, और भाई का नंबर दे दिया यहाँ पे। तो बार बार इसको फ़ोन आ रहे थे, जो लोग locanto पे जाके कॉल गर्ल सर्विस सर्च करते हैं उनको, तो उनको ये नंबर मिल रहा था और वो फ़ोन कर रहे थे और ये हैरेस हो रहा था बार बार, ठीक है। तो घर वालों के सामने बार बार फ़ोन आ रहे हैं किसके अनजान, तो प्रॉब्लम तो होती ही है ना, ठीक है। तो ऐसे क्या है कि फिर मैंने इसको बताया कि आप वो प्रोसेस फॉलो करो जो मैंने बताया था डिलीट करने का। फिर इसने वो फॉलो किया और उसके बाद इसका फिर शाम को मैसेज आया कि जैसे ये कि ऐड डिलीट हो चुकी है और आपका नंबर भी इन्होंने ब्लॉक कर दिया सिस्टम में, ठीक है। तो thank you बोला था <laughs> मुझे, चलो अच्छा। तो ऐसे ही एक और दूसरा है पर्सन ये। अब मैंने कल ही instagram ऑन किया था, काफ़ी दिनों बाद मैं डिलीट कर रखा था। तो इस भाई का मैसेज मैं रीड नहीं कर पाया उस दिन, पंद्रह जुलाई को आया था। तो इसमें इन्होंने क्या है कि बताया कि किसी ने इसका नंबर भी अपलोड कर दिया था और अपलोड करने के बाद इसके इससे पैसे मांगने लगा कि पैसे दे दे। तो इस भाई ने पहले तो नहीं दिए, फिर इसने दो सौ रुपये दे दिए, ठीक है। दो सौ रुपये देने के बाद कह रहा है कि और भी उनकी डिमांड बन गई, फिर बोल रहा है कि दो हज़ार दे, ठीक है। और इसको बार बार फ़ोन आ रहे थे, परेशान हो रहा था बेचारा। ऐसे ही बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने मैसेज किए थे, काफ़ी पुराने हैं, तो मैं बस यही आपको दिखाना चाह रहा था। तो सबसे पहले आपने क्या करना है कि आपने पैसे नहीं देने हैं और डरना नहीं है, ये दो चीज़ आपने ध्यान रखनी है, क्योंकि सिर्फ आपका नंबर यूज़ हुआ है, बाकी कोई चीज़ आपकी यूज़ नहीं है और वो नंबर भी विदाउट आपके कंसेंट यूज हुआ है। तो जो कुछ भी अगर पुलिस केस भी कुछ भी होता है तो अगले पर्सन पे जाएगा, क्योंकि उसी का फ़ोन यूज हुआ है, उसी का इंटरनेट यूज हुआ है, आईपी एड्रेस जो होता है उसी का डिवाइस है, उसी का locanto अकाउंट है, जो कुछ भी अगला पर्सन का आपका नंबर यूज़ हुआ वो भी विदाउट आपके बताए हुए, तो उसी पे केस बनेगा। तो आपने डरना नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है। अब हम बात करते हैं इस प्रोसेस में करना क्या होता है। जैसे कि मैंने ये वीडियो बनाई थी, इसमें बता दिया था, लेकिन मैं वो प्रोसेस फिर से आपको बता देता हूँ। सिंपली आपने जाना है locanto डॉट को इन locanto, और मैं इसका जो फॉर्म फिल करने वाला उसका मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक देता हूँ, डायरेक्ट आप वहाँ पहुँच जाओगे। अब सिंपली अपने कॉन्टैक्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही कॉन्टैक्ट पे क्लिक करोगे आपने ये टॉपिक चूज़ करना है और इसके बाद आना है अबाउट एड्स ऑन साइट, और इसके बाद फिर से टॉपिक के ऊपर आना है और आना है my number is on on ad on Locanto without my consent, what can I do, ठीक है। तो अपने ये फॉर्म फिल करना है। तो अब मैं बता देता हूँ आपने इसमें लिखना क्या है। तो यहाँ पे आपने अपना नाम लिख देना, जो भी आपका नाम है, जैसे कि A B C. आपने यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस बिल्कुल करेक्ट लिखना है। तो आपका ईमेल एड्रेस कुछ भी हो गया at A B C dot A B dot, ठीक है। तो जैसे मतलब A B C at Gmail dot com जो भी आपका होगा आपने वो लिख देना। मैं सिर्फ आपको बताने के लिए कर रहा हूँ। यहाँ पे सब्जेक्ट में आपने लिखना है my number is being used on locanto ad without my consent, ठीक है। मतलब ऐसा लिख देना कि मेरा नंबर है locanto ads में विदाउट माई कंसेंट, मेरे मतलब उससे पूछे बगैर है, मेरी नॉलेज में नहीं है, ठीक है। अगर आपके पास एड आईडी है तो वो भी आप डाल सकते हो। देखो एड आईडी मैं अभी आपको दिखाता हूँ, instagram पे गया और ये जैसे देखो इसमें एड आईडी ये होती है। अगर जैसे कि अगर आपके पास फ़ोन आ रहा है और फ़ोन आ रहा है तो वो आप पूछोगे कि आपका नंबर कहाँ से मिला, तो वो कहेगा कि locanto पे मिला। locanto पे कहा कि यार मुझे स्क्रीनशॉट भेज सकते हो, तो आपको पता लग जाएगा कि एड आईडी क्या है। अगर एड आईडी भी नहीं पता है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हम यहाँ पे इसको वापस से उस पर आते हैं, तो वहाँ पे एड आईडी है वो एंटर कर सकते हो अगर आपके पास अगले पर्सन ने स्क्रीनशॉट भेजा हुआ है तो। अगर आपको पता है कि या फिर लिंक भेजा हुआ है ऐड का कि वहाँ, तो वहाँ से आप एड आईडी पेस्ट कर सकते हो। अगर नहीं है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके अलावा अगर आपके पास स्क्रीनशॉट है उस ऐड का तो वो यहाँ पे अपलोड कर सकते हो सिलेक्ट फाइल करके। अब यहाँ पे आपने लिखना है सारा, तो आपने यहाँ पे लिखना ये है कि अगर आपको एड आईडी पता है तो ठीक है, नहीं तो क्या लिख सकते हो कि my number is being used on locanto, मेरा नंबर locanto की किसी ऐड के ऊपर है और मुझे उसकी एड आईडी नहीं पता है, लेकिन यहाँ पे बस मेरा नंबर है वो मैं आपने उस नंबर यहाँ पे अपना एंटर कर देना। फॉर एग्जांपल जैसे कि, माई, या ये लिख सकते हो कि I have been receiving calls from, I have been receiving I have been receiving unwanted calls and नहीं, आप ये लिख सकते हो कि my number is being used in locanto ads तो ऐसे आपने यहाँ पे अपना नंबर दे देना है जैसे कि, ठीक है। अगर आपके पास दो नंबर है तो आप ये भी लिख सकते हो, please block my another number two. आपने मतलब इसमें अपना पूरा मैसेज लिख देना जो भी आपको प्रॉब्लम हो रही है वो, और उसके बाद आपने ये I am not robot ये करके जैसे कि सॉरी क्रॉस वॉक है ना, हो गया। और उसके बाद आपने ये सेंड कर देना है। चलो मैं सेंड करके दिखा देता हूँ आपको। जैसे कि ये सेंड हो चुका है और इसके बाद आपको मेल आएगा और मेल आने के बाद आपको बता दिया जाएगा कि आपकी ऐड आईडी ऐड रिमूव हो चुकी है और आपका नंबर वहाँ पे ब्लॉक हो चुका है। अब दोस्तों अगर आप, मैं चाहता हूँ कि आप सभी लोग ना locanto को एक बार ज़रूर लिखें कि ऐसे कोई किसी का नंबर कैसे यूज़ कर सकता है ऐड में। मैंने इनको दो तीन बार लिख चुका हूँ लेकिन ये अच्छे से रिप्लाई नहीं दे रहे। अब ये है कि जैसे फॉर एग्जांपल मैंने अपनी ऐड डालनी है locanto पे, तो locanto मुझे ऐसा ऑप्शन दे कि मैं ओटीपी डाल के अपना नंबर वहाँ पे ऐड कर सकूँ, ठीक है। मैं किसी अनदर पर्सन का ऐसे मोबाइल ऐड ना कर, मोबाइल नंबर ऐड ना कर सकूँ, ऐसा सिस्टम locanto ने इंट्रोड्यूस करना चाहिए, लेकिन आना चाहिए। तो मैं चाहता हूँ कि आप सभी भी एक बार locanto को मेल डालो कि भाई अगर आपने कोई नंबर यूज़ करवाना है तो आप उसका ओटीपी लेके आप उस, उसको ऑथोराइज तरीके से उस नंबर को वहाँ पे ऐड में ऐड कीजिए, ठीक है। तो आप भी लिखिए, मैं भी लिखता हूँ फिर से। तो इनको ये चेंज करना चाहिए क्योंकि ऐसे एक नहीं यार, बहुत सारे लोग हैं मेरे पास, कितने वो आते रहते हैं कि मेरा नंबर यूज़ हो रहा है, यूज़ हो रहा है विदाउट माई कंसेंट, और कितने परेशानी होती है लोगों को जब तक ये डिलीट ना हो जाए, ठीक है। और मैं दूसरा उन लोगों को कहना चाह रहा हूँ कि क्या मिलता आपको किसी से ऐसे यार तंग करके बेचारे, ठीक है। एक दिन तो इस लड़की का आया था कि मुझे बहुत अनवांटेड कॉल आ रहे हैं और मैं घर पे रहती हूँ तो मुझे बहुत प्रॉब्लम होती है, घर वाले पूछते हैं इतने फ़ोन कैसे आ रहे हैं, मतलब क्या बताए बताओ। तो ऐसे यार लोगों को नहीं करना चाहिए मेरे हिसाब से। तो बहुत सारे जेन्युइन तरीके हैं पैसे कमाने के, ठीक है दोस्तों। तो आप locanto को लिखना ज़रूर, ठीक है, बाय।